Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे DIABETES के बारे में और सीखेंगे DIABETES होने के कारण क्या होते हैं, उसके लक्षण क्या होते हैं और किस तरह से उसका इलाज किया जा सकता है, किस तरह से ये कंडीशन को हम प्रिवेंट कर सकते हैं, तो वो सब सीखेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, Assistant Professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए कि DIABETES जो है वो क्या है। तो DIABETES को हम शुगर की बीमारी जो कहते हैं कि जिसके अंदर मेनली जो हम देखते, देखते हैं तो ब्लड शुगर जो है वो आपका इंक्रीज होता है कि नॉर्मल के कंपेयर में जब आप ब्लड टेस्ट वगैरह करवाते हैं तो ब्लड के अंदर रही जो शुगर की जो मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा होती है नॉर्मल के कंपेयर में, कि जिसको हम कहते हैं DIABETES. और तो DIABETES जो एक ऐसी बीमारी है कि जिसके अंदर आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है, कि जिसको हम कहते हैं DIABETES. तो ये होता कैसे है? तो नॉर्मल एक मैकेनिज्म होती है हमारी बॉडी के अंदर कि हमारी बॉडी के अंदर रहे ये पैंक्रियाज आप देखते हैं कि जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर आप देखते हैं तो जीआई ट्रैक के अंदर रहा ये जो पैंक्रियाज है वो पैंक्रियाज के ये पैंक्रिएटिक आइलेट के अंदर ये बीटा सेल्स होते हैं कि जो insulin को रिलीज़ करते हैं। और ये insulin क्या करता है कि जब हमारी बॉडी के अंदर शुगर की मात्रा बढ़ जाती है तो ऑटोमेटिकली ये पैंक्रियाज में से insulin रिलीज होता है और ये insulin जो है वो एक्सेसिव ग्लूकोज को यूटिलाइज करवा देता है और ब्लड शुगर जो है वो हमारा नॉर्मल लेता है। बट किसी कारणवश समझो कि आपका जो पैंक्रियाज है वो प्रॉपर अमाउंट में insulin प्रोड्यूस नहीं कर रहा है या फिर insulin का आपके बॉडी के अंदर रेजिस्टेंस हो चुका है तो भी वो प्रॉपर अमाउंट में जो है वो रिलीज़ नहीं होगा, जिसके कारण बॉडी के अंदर क्या होता है कि जो ग्लूकोज यूटिलाइजेशन करने के लिए जो insulin प्रॉपर रिलीज होता है वो रिलीज ना होने के कारण ग्लूकोज की जो मात्रा है वो आपके बॉडी के अंदर बढ़ती जाती है। सो, जिसके कारण आपके बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज का जो लेवल है वो इंक्रीज होता जाता है। तो DIABETES के अलग-अलग हम टाइप देखें तो चार टाइप के DIABETES होते हैं। एक Type 1 Diabetes होता है, type 2, gestational diabetes and pre diabetes condition. कि Type 1 Diabetes को हम insulin डिपेंडेंट, अ, DIABETES मेलिटस कहते हैं। टाइप 2 को हम नॉन insulin डिपेंडेंट कहते हैं कि जिसके अंदर आपको ORAL HYPOGLYCEMIC MEDICINES लेनी पड़ती है। गेस्टेशनल जो DIABETES होता है वो यूजुअली प्रेगनेंसी के दौरान देखने को मिलता है। एंड Pre-diabetes मतलब कि ऐसी कंडीशन की जो ब्लड शुगर जो है वो मीडियम रेंज के अंदर है आपका, तो उससे आप समझो कि क्योर कर लेते हैं तो नॉर्मल भी हो जाएगा और समझो कि वहाँ से क्योर नहीं होता तो वो DIABETES टाइप वन और टाइप टू के अंदर भी कन्वर्ट हो सकता है। तो सबसे पहले समझते हैं कि जिसको ये शुगर की बीमारी होती है, DIABETES के प्रॉब्लम होता है तो उसके अंदर SYMPTOMS क्या देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले यूरिनेशन की जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज़ हो जाती है कि आपको बार बार जो है वो यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है और वो भी खासकर रात को। फिर ऑलवेज वेरी थ्रस्टी कि आपको प्यास जो है वो ज़्यादा लगती है। फीमेल्स के अंदर समझो कि ये DIABETES है तो उनको वजाइनल इन्फेक्शन जो है वो ज़्यादा होते हैं। फिर loss of weight without trying कि आप समझो कि कोई ऐसे उपाय भी नहीं कर रहे वेट कम करने के, फिर भी आपका वेट जो है वो अचानक से कम हो जाता है कि ना ही कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं आप, ना ही कोई डाइटिंग कर रहे हैं, फिर भी आपका जो वेट है वो कम हो जाता है अचानक। फिर ऑलवेज हंग्री, जैसे हमने बात की कि प्यास बार बार लगती है, उसी तरह से भूख भी आपको बार बार लगती है, ऑलवेज हंग्री। इवन पानी भी पीते आप अच्छे से, खाना भी खाते हैं, फिर भी पर्सन जो है वो ऑलवेज टायर्ड, मतलब कि उसको थकान जल्दी से हो जाती है, because जो है शुगर का जो फ्लक्चुएशंस रहता है उसके कारण जो है वो काफ़ी थकान रहती है, कमजोरी जैसा फील होता है और जिसको हम कहते हैं फटीग की कंडीशन। फिर ब्लर विजन हो जाती है कुछ लोगों के अंदर। फिर और नंबनेस देखने को मिलता है कि आपके हाथ या पैर जो होते हैं वहाँ पे आपको नंबनेस फील होता है या फिर टिंगलिंग जैसा फील होता है। फिर फील वेरी टायर्ड, थकान होना and have a very dry skin. तो ये सब प्रॉब्लम्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। फिर कई बार समझो कि आपको वाउंड होते हैं, कोई इंजरी वगैरह होती है तो भी वो जल्दी से उसका हीलिंग ना हो कि जो नॉर्मल प्रोसेस है कि समझो कि चार से पाँच दिन के अंदर नॉर्मल कोई इंजरी हीलिंग हो रही है, बट DIABETES के अंदर ये चार से पाँच दिन के बजाय एक महीना जितना भी लग जाएगा, दो महीना भी हो जाएगा, फिर भी जल्दी से जो वाउंड होते हैं उनका हीलिंग नहीं होगा। तो वो भी एक सिम्टम बनता है कि आपको शुगर की बीमारी हो सकती है। एंड कुछ केसेस के अंदर सेक्सुअल प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलते हैं कि अगर आपको DIABETES है तो ये सब SYMPTOMS से हम जो उसको डायग्नोस कर सकते हैं सिम्टोमेटिकली। अब जानते हैं उसके CAUSES के रीजंस वगैरह क्या है। तो जो Type 1 Diabetes जो होता है कि insulin डिपेंडेंट, कि Type 1 Diabetes जिनको होता है तो उनको जो है वो मेडिकेशंस के तौर पे खासकर insulin के इंजेक्शन ही लेने पड़ते हैं, उनको ORAL HYPOGLYCEMIC मेडिकेशंस वाला ऑप्शन उनके पास नहीं रहता। तो Type 1 Diabetes कब होता है कि जब बॉडी का अंदर रहा जो पैंक्रियास है वो insulin को प्रोड्यूस ही नहीं कर रहा है, तो insulin ही नहीं बन रहा है बॉडी के अंदर, तो मेडिकेशन से हम उसको प्रोड्यूस नहीं करवा सकते। तो वो ऐसे केसेस में Type 1 Diabetes वाले जो पर्सन है वो बाहर से insulin के जो है वो इंजेक्शन लेते हैं।
जबकि Type 2 Diabetes के अंदर क्या होता है, insulin तो बनता है बट उसका रेजिस्टेंस होता है। तो जब आप ओरल हाइपोग्लाइसेमिक मेडिकेशंस लेते हैं तो वो रेजिस्टेंस का ओवरकम हो जाता है और पर्सन के अंदर DIABETES जो है वो कंट्रोल में रहता है। तो टाइप 1 के हम रीजंस जानते हैं। तो एक तो पैंक्रियाज आपका अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो उसके लिए रीजंस हो सकता है ऑटो इम्यून डिसीज, कि आपके बॉडी के इम्यून सिस्टम ने ही पैंक्रियाज के जो आइलेट सेल्स थे, कि जो आइलेट पैंक्रिएटिक आइलेट से वहाँ पे आई जो बीटा सेल जो insulin को रिलीज़ करते थे वो सेल को डैमेज कर दी कि जिससे insulin अच्छे से रिलीज़ नहीं हो रहा है। फिर पैंक्रियाज आपका डैमेज चुका है कोई वायरस एंड इन्फेक्शंस के कारण। Auto immune destruction of beta cell, कि ऑटो इम्यून सेल्स जो प्रॉब्लम होता है कि ये वाले जो बीटा सेल्स है उनके ऊपर आपके ही बॉडी के इम्यून सिस्टम के जो सेल्स होते हैं उनने ने अटैक करके उनको डैमेज कर दिया है कि आपकी ही बॉडी के ये एंटीबॉडीज़ थे और उन्हीं ने आपके ये बीटा सेल के ऊपर अटैक करके उनको डिस्ट्रॉय कर दिया है। फिर डैमेज हुआ या फिर डैमेज हुआ या फिर कोई भी इन्फेक्शन के कारण आपको पैंक्रियास का ऑपरेशन करके उसको रिमूव करवाना पड़ा है, तो भी जो है वो Type 1 Diabetes के अंदर आप कन्वर्ट हो जाते हैं। Because pancreas ये एक ऐसा ऑर्गन है कि उसके अंदर रहे ये बीटा सेल जो है वो insulin रिलीज करते हैं। तो जब भी शुगर जैसे ही इंक्रीज होती है तो ऑटोमेटिकली ये जो बीटा सेल्स जो होते हैं वो insulin रिलीज करते हैं और ये इंक्रीज हुई वो शुगर हो उसको ये insulin तुरंत क्या करता है, यूटिलाइज कर लेता है और जिसके कारण शुगर नॉर्मल रहता है। बट ऐसा फेल कब होता है कि जब ये पैंक्रियाज अच्छे से काम नहीं कर रहा, फिर एंडोक्राइन डिसीजेज हुए हैं तो भी पैंक्रियाज के जो कंट्रोल करने वाले जो हार्मोन्स है वो अच्छे से रिलीज नहीं हो पा रहे, फिर भी आपको DIABETES हो सकता है टाइप 1। हेरिडिटरी प्रीडिस्पोजिशन की जो बात करते हैं कि जो आनुवंशिक होता है, वारसागत होता है कि पेरेंट्स से उनके बच्चों को कई बार ये विरासत में मिल जाती है डिसीज़। फिर ड्रग एंड केमिकल टॉक्सिन्स के कारण समझो कि आपका पैंक्रियास डैमेज हो गया, कुछ MEDICINES के साइड इफेक्ट के कारण ऐसा हुआ है, एंड अनफेवरेबल एनवायरमेंटल फैक्टर्स। तो ये सभी रीजंस के कारण जो है वो पर्सन को DIABETES हो सकता है। तो ये डिस्कस किया हमने Type 1 Diabetes के CAUSES. Type 2 Diabetes के हम रीजन समझे तो ब्लड प्रेशर, क्या आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी ज़्यादा रहता है, पैंक्रिएटिक डिसीज हुए हैं आपको, ओबेसिटी है आपके बॉडी के अंदर, स्ट्रेस आप फील करते तो स्ट्रेस के कारण भी क्या होता है कि insulin रिलीज तो होता ही है, पैंक्रियाज अच्छे से काम कर रहा है, insulin भी रिलीज करवा रहा है, बट insulin का डेवलप हो चुका है रेजिस्टेंस बॉडी के अंदर, जो है वो रेजिस्टेंस डेवलप हो जाने के कारण insulin को जो आपके बॉडी के जो सेल है वो अच्छे से ले नहीं पाते और वो यूटिलाइज ना करें insulin को तो आगे ग्लूकोज भी प्रॉपर यूटिलाइज नहीं हो पाता। फिर जेनेटिक प्रॉब्लम्स के कारण भी ये रीजंस बनते हैं, जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है तो भी कई बार Type 2 Diabetes होता है। सेडेंटरी लाइफस्टाइल है कि आप जो है वो बैठे ही रहते हैं ज़्यादातर, अनहेल्दी खाना खाते हैं और प्रॉपर ना ही डाइट अच्छा है ना ही एक्सरसाइज करते हैं और ज़्यादातर आप जो है वो ऐसा जीवन व्यतीत करते हैं कि जिसके अंदर आराम ज़्यादा है और एक्सरसाइज वगैरह कम है, तो भी DIABETES के शिकार आप हो सकते हैं। एंड जो है वो MEDICINES के कुछ साइड इफ़ेक्ट से भी शुगर जो की बीमारी हो सकती है। फैक्टर्स हम समझे, रिस्क फैक्टर कि कैसे लोगों को DIABETES होने का रिस्क सबसे ज़्यादा है। तो एक तो फैमिली हिस्ट्री के अंदर किसी को DIABETES है था तो आपको भी DIABETES होने का खतरा जो रहता है। फिर अगर आपकी बॉडी के अंदर ओबेसिटी है, आपका वेट काफ़ी ज़्यादा है, ओवरवेट है आप, तो भी आपको ये हो सकता है। एज अबव द थर्टी, तीस साल या फिर उससे ज़्यादा की एज जैसे जैसे बढ़ती जाती है और आप समझो कि सामने प्रॉपर डाइट नहीं लेते, एक्सरसाइज वगैरह नहीं लेते और अनहेल्दी डाइट लेते हैं तो भी आपके लिए ये रिस्क फैक्टर बनता है। फिर सेडेंटरी लाइफस्टाइल, अभी जैसे बात भाई ने बात की, ऐसा जीवन व्यतीत करना कि जिसमें ज़्यादातर आराम है कि 80 टू 90 परसेंट आप आराम ही करते हैं, सिर्फ 10 से 20 परसेंट जितना ही आप जो है वो बॉडी को थोड़ा यूटिलाइज करते हैं अलग अलग काम के लिए, और उसमें एक्सरसाइज तो है ही नहीं, तो ये सेडेंटरी लाइफस्टाइल के कारण आपको DIABETES हो सकता है। हिस्ट्री ऑफ Gestational Diabetes, कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको ऐसा हुआ था कि ब्लड शुगर इंक्रीज हुआ था, तो कुछ ऐसे केसेस भी देखने को मिलते कि उनको प्रेगनेंसी के अंदर DIABETES था तो उसके बाद भी कई बार ब्लड शुगर की प्रॉब्लम हो जाती है। स्ट्रेस, क्या आप जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, अचानक से कोई ऐसा आपकी लाइफ में अंदर ऐसा कोई बनाव बना है, इवेंट हुआ है कि उसके शौक के कारण, उसके स्ट्रेस के कारण भी कई बार ये शुगर की बीमारी हो जाती है और आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है कि ब्लड प्रेशर आप कंट्रोल नहीं करते, ऐसा डाइट भी लेते कि जिससे ब्लड शुगर इंक्रीज हो और सामने मेडिकेशंस नहीं लेते। उस साथ ही जो दूसरे उपाय है कि ना ही आपके लाइफ में मेडिटेशन है, ना ही कोई योगा है, एक्सरसाइज वगैरह है, तो भी आप जो है वो DIABETES के शिकार हो सकते हैं। तो ये है रिस्क फैक्टर कि किन लोगों को इसका रिस्क सबसे ज़्यादा है। फिर अनहेल्दी डाइट्स के केसेस हम देखें तो वन इन थ्री ओवरवेट जो लोग हैं उनमें से तीन लोगों को आप देखोगे तो उनमें से एक को जो है वो आपको ये शुगर की बीमारी देखने को मिल सकती है। फिजिकली इनएक्टिव आप रहते हैं तो भी one in ten is obese, तो ये सब प्रॉब्लम्स हो सकते हैं आपको।
कि ओवरवेट का प्रॉब्लम है, अनहेल्दी डाइट है और ओबेसिटी है आपकी, कि जैसे फिजिकली इनएक्टिव हो जाएंगे तो आप ओबेसिटी आपको ऑब्वियसली हो जाएगी और उसमें भी DIABETES के रिस्क बढ़ जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा एक्शंस देखें तो आप क्या कर सकते हैं कि जिससे DIABETES को होने से रोक सकते हैं, तो हेल्दी खाना खाना चाहिए, फिजिकली आपको फिट रहना चाहिए, be physically fit and active, avoid excessive weight gain, कि आपका वेट ज़्यादा ना बढ़े वो आप खास ध्यान रखें। Check the blood glucose if doubt, कि अगर आपको ऐसा कोई डाउट लगता है कि जैसे मैंने अभी आपको SYMPTOMS के हमने डिस्कस किया, ऐसा कोई भी सिम्टम आपको ऐसा लग रहा है कि आपके अंदर भी है तो एक बार शुगर की जांच करवा लेनी चाहिए। सिंपल ये Glucometer से भी उसकी जो है वो जांच हो जाती है। किसी भी आप पैथोलॉजिकल लेबोरेटरी में जाओगे तो भी उसका डायग्नोसिस करके देंगे। क्लिनिक पे भी अब तो DIABETES को आपको चेक करके देते हैं। एंड सिंपल आप कोई प्राइमरी हेल्थ सेंटर जाते हैं, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जाते हैं तो भी वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो DIABETES जो है वो आपको चेक करके देते हैं। फिर एंड जो मेडिकल एडवाइजेस होती है कि आप जो है वो ऐसा जीवन व्यतीत करें कि उसमें प्रॉपर एक्सरसाइज भी है, मेडिटेशंस वगैरह है, आप योगा करते हैं, वॉकिंग करते हैं, साइकिलिंग वगैरह करते हैं, बॉडी आपका फिट रखते हैं, हेल्दी खाना खाते हैं और प्रॉपर जो है वो प्रिकॉशंस रखते हैं, तो आपको जो है वो DIABETES जो है वो कभी नहीं होगा। फिर बात करें उसके डायग्नोसिस की, तो एक तो सिम्टम बेसिस पे कि अभी जो हमने बात की कि थकान रहती है, प्यास बार बार लगती है, भूख बार बार लगती है, वजनल इन्फेक्शंस बार बार हो रहे हैं, वेट अचानक से कम हो रहा है, बार बार यूरिनेशन में जाना पड़ता है, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, वाउंड से जो हीलिंग नहीं हो रहे, तो ये SYMPTOMS से डायग्नोस हो जाता है DIABETES. फिर ब्लड टेस्ट की हम बात करें तो जो फास्टिंग शुगर ब्लड टेस्ट होते हैं कि बिना खाना खाए आप जो है वो ब्लड टेस्ट करवाते हैं, और ए वन सी ब्लड टेस्ट होता है। उसी तरह से जो ब्लड शुगर नॉर्मल जो आपके ब्लड से भी चेक किया जाता है डायरेक्टली मिलीग्राम पर डेसीलीटर के अंदर ब्लड शुगर की भी जांच की जाती है, as well as A one C blood test भी किया जाता है। सो ब्लड टेस्ट से आपको क्या पता चलता है कि उसके जो नॉर्मल वैल्यूज़ के कंपेयर में ये जो है वो चेक किया जाता है। तो fasting blood sugar is a test perform after you have had nothing to eat और drink for at least eight hours, कि एटलीस्ट आठ घंटे से आपने ना ही कुछ खाया ना खाया है, ना ही कुछ ऐसे आपने कोई लिक्विड लिया है, तो उसके आठ घंटे तक आपने कुछ लिया ही नहीं है तो आप जो है वो फास्टिंग ब्लड शुगर टेस्ट करवा सकते हैं। And normal fasting blood sugar is less than hundred milligram per decilitre या फिर five point six millimole per litre जितनी वैल्यू आपकी आती है नॉर्मल फास्टिंग ब्लड शुगर की। तो ये खास करवाना चाहिए। और ये खासकर मॉर्निंग में हो सकता है कि आप समझे कि रात को खाना खाने के बाद सो ही जाते हैं, सुबह उठकर आपने ना बिना चाय नाश्ता किए आप एक बार ब्लड शुगर लेवल टेस्ट करवा लो तो वो क्या हो, मिनिमम आठ घंटे का या उससे ज़्यादा टाइम जो है वो पास हो जाता है। तो उस वक्त फास्टिंग ब्लड शुगर आप करवाते हैं और सौ से नीचे आता है तो ये जो है वो नॉर्मल हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखो पूरा एक चार्ट है कि फास्टिंग जो लेवल होता है ब्लड शुगर का कि 100 से 125 है तो वो आता है प्री डायबिटिक्स कंडीशंस के अंदर। DIABETES है प्रॉपर तो वो 126 या उससे भी ज़्यादा होता है। फिर खाना खाने के बाद जो चेक किया जाता है तो 140 या 199 आता है PRE-DIABETES के अंदर। और कंप्लीट जिसको DIABETES है उनके अंदर खाना खाने के बाद 200 या उससे भी ज़्यादा ब्लड शुगर की जो वैल्यू है वो आती है। ए वन सी आप देखो PRE-DIABETES के अंदर तो पाँच दशमलव सात या छः दशमलव चार के आसपास रहता है एंड DIABETES के अंदर वो सिक्स पॉइंट फाइव या उससे ज़्यादा। और जो रैंडम जो कराते हैं उसमें 200 या उससे ज़्यादा है तो भी वो और DIABETES ही डायग्नोस होगा। तो health care professional most often use the fasting plasma glucose F P G की जो हम बात करते हैं कि जो ये फर्स्ट डेटा कि फास्टिंग कंडीशन में आपका 100 से नीचे है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट फास्टिंग कंडीशन में 100 से ऊपर आ रहा है तो वो DIABETES और समझो कि बॉर्डर लाइन जो कहा जाता है वो PRE-DIABETES के कंडीशन के 100 से 125 है फास्टिंग कंडीशन में तो वो डाय जो बॉर्डर लाइन कहेंगे हम, और वो उसको हम समझो कि कंट्रोल नहीं करते तो आगे वो DIABETES की जो रेगुलर वैल्यूज है वहाँ तक जा सकता है। In some cases they may use the random plasma glucose, R P G भी किया, किया जाता है। तो इस तरह से ए वन सी टेस्ट के आप डेटा देख सकते हैं PRE-DIABETES एंड नॉर्मल, और फास्टिंग ब्लड शुगर के आप यहाँ पे डेटा देख सकते हैं। तो 99 या उससे नीचे है तो नॉर्मल कहा जाता है। और ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट जो है वो समझो कि आपने खाना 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 खाया है उसके बाद चेक करते हैं तो उस वक्त वो 140 तक आए तो भी वो नॉर्मल ही कहा जाता है, बट ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट में 200 से ज़्यादा आ रहा है, फास्टिंग में 126, PRE-DIABETES में वो एक हंड्रेड से 125। तो ये आप सिग्नल्स देख सकते हैं कि green, yellow and red signal देख सकते हैं ब्लड शुगर लेवल के, कि जिससे आपको पता चलेगा। तो ये स्लाइड का भी आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं कि जिससे आपको जो डायग्नोसिस जो है वो प्रॉपर अच्छे से कर सकते हैं कि ब्लड शुगर के बेसिस पे आप ये तीन कंडीशन के अंदर DIABETES की कंडीशन या फिर नॉर्मल कंडीशन को जो है वो सेपरेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं PREVENTION की। तो PREVENTION के लिए क्या करना चाहिए, तो बी मोर एक्टिव। अभी जो हमने बात की, एक्टिव रहना चाहिए, फाइबर रिच खाना खाना चाहिए, होल ग्रेन्स जो आते हैं वो खाना चाहिए, खासकर आपको वेट लॉस करना चाहिए कि इंक्रीज़ हो रहा है तो एक्सरसाइज करके डाइट वगैरह प्रॉपर लेके, फिर make healthier choice, don't smoking वगैरह के अवॉइड करनी चाहिए, drink and और drink in moderation, manage your weight, exercise regularly, eat a balance healthy diet, limit take away and process food लीजिए, लिमिट योर अल्कोहल कंजप्शंस, क्या आप अल्कोहल कंजप्शंस करते हैं तो उसको लिमिट कर दीजिए या फिर कम्प्लीटली स्टॉप ही कर दीजिए, स्मोकिंग को क्वाइट कर दीजिए, ब्लड प्रेशर चेक जो है वो आपका कंट्रोल में रखिए एंड रेगुलर जो है वो चेकअप करवाता रहना चाहिए, वॉकिंग करो, एक्टिव रहना चाहिए, ग्रीन वेजिटेबल्स खाने चाहिए, फास्ट फूड जंक फूड से आप हो सके जितना दूर रहे और लेते हैं तो भी लिमिट में लेना चाहिए। और ये खास good sleep, minimum eight hour की अच्छे से नींद लीजिए तो आपका बॉडी जो है वो फिट एंड फाइन रहेगा। And monitor your sugar level on regular basis, कि रेगुलर शुगर लेवल चेक करोगे तो भी आप जो है उसको कंट्रोल कर पाओगे। तो उसके लिए आप Glucometer भी घर पे परचेस करके रख सकते हैं कि जिससे जो है वो आप ब्लड शुगर जो है वो रेगुलर बेसिस पे चेक कर सके। और समझो कि घर पे किसी को शुगर पे बीमारी है तो आप यहाँ पे जो स्क्रीन पे देख रहे हैं अलग अलग ब्रांड्स, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब समझते हैं उसे TREATMENT के बारे में। तो DIABETES के TREATMENT के अंदर समझो कि किसी को मेडिसिन से ठीक नहीं हो रहा तो आइलेट ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है कि जो पैंक्रियाटिक आइलेट जो होते हैं उसको ट्रांसप्लांट किया जाता है कि एक डोनर होता है, वो डोनर रेसिपिएंट को, रिसीवर को, कि जो Type 1 Diabetes के जो पर्सन हैं उनको ये आइलेट देते हैं अपने। तो मेनली क्या होता है कि जो आइलेट्स नहीं होने के कारण ही प्रॉब्लम होता है कि जो पैंक्रियाटिक आइलेट जो होते हैं वो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, जिसके कारण insulin सिक्रेशन नहीं हो रहा। सॉरी, और जो रिसीवर है उसके पास पैंक्रियाटिक आइलेट प्रेजेंट नहीं है, यहाँ पे प्रेजेंट है कि जो डोनर है। तो ये डोनर क्या करता है, अपने पैंक्रियाटिक आइलेट जो दूसरे DIABETES वाले पर्सन को ट्रांसफ़र करता है, तो उसके बॉडी के अंदर भी अब ये आइलेट ट्रांसप्लांट होने के कारण insulin जो है वो प्रॉपर रिलीज हो जाता है। तो ये उसकी प्रोसीजर है कि जो डोनर होता है उसकी बॉडी में से ये पैंक्रियाटिक आइलेट कलेक्ट करके उसको अच्छे से प्रोसेस करके ट्रांसफ़र किया जाता है रेसिपिएंट के अंदर, और फिर प्रॉपर जो है उसका मॉनिटरिंग करके चेक किया जाता है कि किसके अमाउंट, कितनी अमाउंट में वो insulin वगैरह रिलीज़ कर पा रहे हैं। उसके बेसिस पे ये आइलेट ट्रांसप्लांटेशन जो है वो किया जाता है। Type 1 के DIABETES के अंदर लेंटे insulin के जो इंजेक्शन लिया जाता है कि जो ह्यूमुलिन कहा जाता है कि वो ह्यूमन मेड फॉर्म है insulin का, एंड इंसर्ट करने के बाद वो मिनिमम 1.5 आवर्स में अपनी इफेक्ट दिखाना स्टार्ट करता है and effect is maximum between the 4 to 8 hour के 4 से 8 घंटे के बाद उसकी इफेक्ट मैक्सिमम रहती है और 24 आवर्स तक उसकी असर रहती है बॉडी के अंदर इंजेक्शन लेने के बाद। इसीलिए आप देखो डेली वन इंजेक्शन लेता है DIABETES पर्सन के जो टाइप वन वाले हैं कि insulin बन ही नहीं रहा बॉडी के अंदर। तो इस तरह से आप देखो, ये insulin की जो वायल आता है उसमें से आप जो है वो प्रॉपरली जो है उसका डोज ले सकते हैं। फिर insulin के अलग अलग वर्जन्स आते हैं। लेंटे insulin भी होता है कि जो seven M three ratio mixture के अंदर अवेलेबल होता है कि जो लेंटे insulin है, कि जो अल्ट्रा लेंटे और सेमी लेंटे जो insulin होता है उसका मिक्सचर बना होता है और वो इंटरमीडिएट एक्टिंग बनता है कि जो insulin DIABETES के इलाज में यूज़ होता है। फिर ORAL HYPOGLYCEMIC मेडिकेशंस में हम देखें कि जो Type 2 Diabetes में यूज़ होते हैं, तो टाइप टू के अंदर जो insulin तो रिलीज़ हो रहा है पर रेजिस्टेंस है, तो उस वक्त ये Metformin के टैबलेट्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो 500 मिलीग्राम का इसका ये जो डोज होता है, तो समझो कि DIABETES बहुत ज़्यादा नहीं है, शुगर नॉर्मल रहती है आपकी, बहुत ज़्यादा हाई नहीं रहती, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ तक नहीं रहती और थोड़ा बहुत कंट्रोल में भी है DIABETES, तो उस वक्त डेली वन टैबलेट जो है वो इनफ रहते हैं पर्सन के लिए, डेली वन कि खाना खाने से पहले जो है वो ये टैबलेट्स खासकर जो है वो पेशेंट लेते हैं Metformin हाइड्रोक्लोराइड के। और समझे कि आप गलती भी हो जाती है तो भी तुरंत आपको ये मेडिकेशन खा लेनी चाहिए, because जो है ब्लड शुगर जो है वो इंक्रीज ना हो। फिर दूसरी चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि समझो कि ये मेडिकेशन आप खाते हैं Metformin का 500 मिलीग्राम, तो उसके बाद प्रॉपर खाना खाना ही चाहिए। अगर खाना नहीं खाएंगे आप तो उससे ब्लड शुगर जो है वो आपकी इंक्रीज डिक्रीज़ हो जाएगी। तो ये खास ध्यान रखना है कि प्रॉपर जब आप हेल्दी खाना खाते हैं, प्रॉपर डाइट लेते हैं, तो ही 500 मिलीग्राम डोज जो है वो लेना चाहिए, ये खास आपको ध्यान रखना है। फिर दूसरा मेडिकेशंस होता है कि एनहांस करता है insulin सिक्रेशंस को, जैसे कि Tolbutamide है कि जो ORAL HYPOGLYCEMIC DRUGS का जो हम फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन सीखते हैं तो उसमें सल्फोनाइल यूरियाज में से फर्स्ट जनरेशन के अंदर Tolbutamide आता है, सेकंड जनरेशन के अंदर Glibenclamide होता है, Glipizide होता है। फिर मेग्लिटिनाइड एनालॉग्स के अंदर रोपाग्लिनाइड है, नेटेग्लिनाइड, ये सब मेडिकेशंस भी फिजिशियंस डॉक्टर के एडवाइस के अकॉर्डिंग जो है वो स्टार्ट की जाती है। फिर बात आते हैं G L P one receptor agonist medications की जो इंजेक्टेबल होते हैं कुछ, तो एक्सेनाटाइड एंड लायराग्लूटाइड है। डी पी पी फोर इनहिबिटर्स के अंदर Sitagliptin एंड विल्डाग्लिप्टिन्स वाले मेडिकेशन से, तो ये भी जब आपको ये आगे की मेडिकेशन से ठीक ना हो तो फिजिशियंस डॉक्टर जो होते हैं वो आपका ब्लड शुगर वगैरह चेक करके फिर इसमें से आपको सूटेबल कोई मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब करते हैं और उनके जो डोजेस भी।
जो रेगुलर आपका ब्लड शुगर मॉनिटरिंग के साथ ही लेना चाहिए, बिकॉज ये सभी मेडिकेशंस जो है वो आर एक्स ओनली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेड लाइन, रेड लाइन मतलब कि लाल लकीर, मतलब कि प्रॉपर आपको हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के एडवाइस के अकॉर्डिंग ही लेना है, आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर के अकॉर्डिंग के एडवाइस के अकॉर्डिंग ही यूज़ करनी है। ओरल हाइपोग्लाइसेमिक के अंदर जो insulin रेजिस्टेंस को कम करने वाले मेडिकेशन है वो है Metformin सबसे ज़्यादा, कि रेजिस्टेंस है, insulin तो बन रहा है, रेजिस्टेंस है तो Metformin उसको कम कर देता है। Pioglitazone करके है थायोजोलिडिडायंस में से, फिर अल्फा ग्लूकोज इनहिबिटर्स में से, अल्फा ग्लूकोजिडेज इनहिबिटर्स में से Acarbose है, मैग्लिटॉल है, वॉग्लिबोज करके यहाँ पे आप जो देख सकते हैं। फिर S G L T two sodium glucose co transport two inhibitor dapagliflozin, बहुत ही फेमस मेडिकेशन है कि आगे की कोई भी मेडिकेशंस काम नहीं कर रही तो अस्ट्राजेनेका का ये मेडिकेशन डापाग्लिफ्लोजिन भी यूज़ किया जाता है कि जो सिर्फ पाँच मिलीग्राम के फिल्म कोटेड टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं और ये भी आर एक्स ओनली मेडिकेशन है। फिर बात करें उसकी मेडिकेशंस के साइड इफेक्ट की, कि जैसे मैंने अभी बात की कि आपने Metformin तो खा लिया 500 मिलीग्राम का, बट उसके बाद जस्ट आपने ब्रेकफास्ट जैसे ही खाना खाया है कि सिर्फ एक या दो रोटी जितना ही खाना खाया है, तो आपका जो शुगर है वो काफ़ी कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो low blood sugar, stomach upset हो जाएगा आपका, स्किन रैशेस होना स्टार्ट होगा, ईचिंग, वेट गेन जैसे प्रॉब्लम हो गए। Metformin वगैरह है तो sickness with alcohol, kidney complications, upset stomach, dizziness, metallic taste जैसा कई बार होता है। अल्फा ग्लूकोजिडेस के कारण गैस, ब्लोटिंग, डायरिया जैसे प्रॉब्लम हो जाते हैं। थायोजोलिडिडायंस के कारण weight gain, risk of liver disease, anaemia, swelling of leg and ankles, meglitinides के कारण भी वेट गेन हो सकता है, लो शुगर हो सकता है। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हम समझे तो आपको जितने भी हमने मेडिकेशंस डिस्कस की इसमें से किसी भी मेडिकेशन की हाइपर सेंसिटिविटी है कि कदाच आप Metformin खाते हो और उससे ऐसा कुछ हो जाता है, Glipizide लेते हो और हाइपर सेंसिटिविटी होती है, तो तुरंत आपको मेडिकेशन चेंज करवाने चाहिए। एलर्जी है आपको मेडिकेशन की, रीनल डायफंक्शन के आपकी किडनी अच्छे से काम नहीं कर रही, हाइपोग्लाइसेमिक पेशेंट है कि आप बार बार ग्लूकोज कम हो जाता है तो कम ग्लूकोज हो जाते हैं उनको ये मेडिकेशंस नहीं लेनी चाहिए। Person with low blood sugar, diabetic ketoacidosis है या फिर मेटाबॉलिक एसिडोसिस, तो ये बीमारी के अंदर आप ये मेडिकेशंस खाएंगे तो ये बीमारी का प्रमाण और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये सब ध्यान रखने पड़ते हैं मेडिकेशंस को लेते वक्त। तो ये था special lecture about the diabetes. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करते हैं कर सकते हैं study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.